Welcome to Mamta's kitchen friends, आज हम बनाएंगे एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ग्वार फली की सब्जी और इसे बनाएंगे हम एकदम अलग तरीके से। आज हम बनाएंगे ढोकली के साथ गवार फली। ये गुजरात और राजस्थान की बहुत ही फेमस सब्जी है। रोटी पराठा के साथ आप इसे सब्जी की तरह भी खा सकते हैं और रोटी पराठा के बिना आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं। खूब सारे इसके हेल्थ बेनिफिट्स है, बनाने में एकदम इजी है और एकदम ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। तो चलिए बनाते हैं गवार फली ढोकली। इसको बनाने के लिए अभी यहाँ पर 250 ग्राम गवार फली ली है। इसे लेते वक्त एक बात का खास ध्यान रखना है कि ये एकदम पकी हुई नहीं होनी चाहिए, ये थोड़ी कच्ची होनी चाहिए और एकदम ताज़ा भी होनी चाहिए। इसे एकदम अच्छे से धो लेना है और फिर इसे हम कट करेंगे। तो गवार फली को हम दोनों साइड से थोड़ा हार्ड पार्ट जो होता है उसे कट कर लेंगे। तो इसे जो हार्ड पार्ट है उसे हम ऐसे कट कर लेते हैं और इसे बीच में से हम गवार फली की जो साइज़ होती है उस हिसाब से दो या तीन टुकड़े कर लेंगे ऐसे। तो ये सारी गवार फली को हमने ऐसे टुकड़ों में कट कर लिया है। बाकी की सामग्री भी देख लेते हैं। ढोकली बनाने के लिए एक कटोरी गेहूं का जो नॉर्मल रोटी वाला आटा होता है वो लिया है और हाफ कटोरी बेसन लिया है और दो टमाटर की प्यूरी बना कर ली है और वन टेबलस्पून यहाँ पर लिया है क्रश किया हुआ गार्लिक और वन टेबलस्पून गुड़ लिया है स्वीटनेस के लिए और कटा हरा धनिया लिया है और साथ में हमारे रूटीन मसाले। तो सबसे पहले हम ढोकले के लिए आटा लगा लेते हैं। एक बाउल में ले लेते हैं गेहूं का आटा, उसके साथ ले लेते हैं बेसन और दो छोटी चम्मच ऑयल डाल देंगे। साथ में स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, वन टीस्पून जितनी हल्दी पाउडर डालेंगे, वन टेबलस्पून जितना लाल मिर्च पाउडर और वन टीस्पून जितना धनिया ज़ीरा पाउडर डालेंगे और साथ में वन फोर्थ टीस्पून जितनी हींग डालेंगे और हाफ टी स्पून जितना अजवाइन डालेंगे। अजवाइन को हाथ से थोड़ा मसल कर डालेंगे ताकि इसकी फ्लेवर अच्छी आए। और अब इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका आटा लगा लेना है। जैसे हम पराठे के लिए आटा लगाते हैं वैसा हमें आटा इसका लगा लेना है। तो ये नरम पराठे जैसा आटा मैंने लगा दिया है। वन टीस्पून जितना ऑयल डालेंगे और अब इसे ढक कर रख देंगे साइड में सेट होने के लिए। आटा सेट हो रहा है तब तक हम गवार फली का तड़का तैयार कर लेते हैं। गैस पर एक पैन रख दिया है और इसके अंदर तीन से चार टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। इसके अंदर थोड़ा ऑयल ज़्यादा लगता है। ऑयल गर्म होते ही इसके अंदर वन टीस्पून राई डालेंगे, वन टीस्पून ज़ीरा डालेंगे और वन टीस्पून जितना अजवाइन डालेंगे। अजवाइन इसके अंदर खास डालना है हमें। और साथ में डालेंगे हमने जो क्रश किया हुआ गार्लिक है वो भी डाल देंगे इसके साथ।
इसके अंदर मिक्स कर देंगे और हल्का सा इसे भून लेना है तब तक जब तक हमारा गार्लिक का कच्चापन दूर ना हो जाए। और अब इसके अंदर कटी हुई गवार फली डाल देंगे और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर वन फोर्थ टी स्पून जितनी हींग डालेंगे और साथ में दो छोटी चम्मच जितनी हल्दी पाउडर डालेंगे और लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग वन टेबल स्पून जितना धनिया ज़ीरा पाउडर डालेंगे। हम नॉर्मल गवार फली की सब्ज़ी बनाते हैं, उसके हिसाब से इसके अंदर मसाले थोड़े ज़्यादा पड़ते हैं। और साथ में डाल देंगे स्वादानुसार नमक और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। और गवार फली को इन सारे मसालों में दो मिनट तक ऐसे ही हमें भून लेना है। अब इसे ढककर हम लगभग पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद इसे एक बार चला लेंगे। और अब इसके अंदर डालेंगे टमाटर की प्यूरी जो हमने बनाकर तैयार रखी है, वो इसके अंदर डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसके अंदर डाल देंगे गुड़ और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और टमाटर के साथ गवार फली को हमें फिर से दो मिनट तक पकाना है ताकि टमाटर का कच्चापन दूर हो जाए। दो मिनट के बाद इसके अंदर वन लीटर जितना पानी डालेंगे। पानी इसके अंदर थोड़ा ज़्यादा डालना है क्योंकि ढोकली को भी हम इसी के अंदर पकाएंगे। पानी को अच्छे से उबलने देना है ताकि गवार फली भी इसके अंदर पक जाए। ढककर इसे छोड़ देते हैं और गवार फली पकती है तब तक हम ढोकली बना लेते हैं। जो आटा हमने साइड में रखा था उसको अच्छे से गूंद लेते हैं और इसके छोटे छोटे पेड़े बना लेते हैं। पांच पेड़े हमने बना लिए हैं और अब इसे हमें बेल लेना है। और ये एक पेड़ा ले लिया है, उसके ऊपर सूखा आटा लगा देंगे और पराठे की साइज़ का हमें इसे बेल लेना है। और इसे हमें एकदम पतला नहीं बेलना है, पराठे से थोड़ा मोटा रखना है इस तरह। तो इसे हमने ऐसे तैयार कर लिया है। साथ में हम देख लेते हैं गवार फली एकदम उबल चुकी है और ये आ, सारे हमने बेल लिए हैं और इसे हमें अब कट करना है। स्क्वायर में इसे कट कर लेंगे और बहुत बड़ी साइज़ नहीं रखनी है, इस तरह हमें कट कर लिया है। इसी तरह हमने सारी ढोकली को ऐसे कट कर लिया है। और अब देख लेते हैं गवार फली को अच्छे से ये उबल चुकी है। तो चलिए इसे चेक कर लेते हैं। तो ये 80% तक कुक हो चुकी है, बस हमें इसे इतना ही कुक करना है। और अब इसके अंदर एक एक करके ढोकली डालेंगे और ढोकली हमें एक ही साइड नहीं डालनी है, अलग अलग जगह पर एक एक करके डालनी है, एक साथ भी नहीं डालनी है। थोड़ा थोड़ा इसे हम चलाते जाएंगे। तो सारी ढोकली को हमने इसके अंदर डाल दिया है और हल्के से इसे चला लिया है और इसे हमें थोड़ी देर ऐसे ही पका लेना है। और पाँच मिनट ऐसे ही पकाने के बाद इसे ढक देते हैं और धीमी आंच पर पकने के लिए छोड़ देंगे। और ये दस मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं। तो ये ढोकली और गवार सिंग हमारी एकदम अच्छे से पक चुकी है। तो देख सकते हैं इसका जो पानी था वो भी थोड़ा एब्जॉर्ब हो चुका है ढोकली के अंदर और सब्ज़ी हमारी परफेक्ट बन चुकी है।
तो अब इसके अंदर डालेंगे थोड़ा लेमन जूस। लेमन जूस आप अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा मीठा थोड़ा खट्टा टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा लगेगा। तो अब इसके साथ डालेंगे हरा धनिया और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके साथ वन टेबलस्पून जितना घी डालेंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और इसमें एक अच्छी सी शाइन भी आ जाएगी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और वन टीस्पून जितना गरम मसाला भी डाल देंगे। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गवार फली ढोकली सर्व करने के लिए तैयार है। इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो friends, super tasty super healthy gawar fali dhokli तैयार है। ये छोटे और बड़े सभी को बहुत ही पसंद आएगी। ऊपर से कटा हरा धनिया डाल देंगे और आप इसे रोटी पूरी पराठा के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं और बिना रोटी पूरी पराठे के भी इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, तैयार है गुजरात और राजस्थान की मोस्ट फेमस गवार ढोकली।